Hi everyone, welcome back to the Knowledge Hub. आज हम नॉलेज हब के इस वीडियो में surface area and volume class ninth का एक्सरसाइज 13.4 के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो अब यहाँ से जो हमारा 13.4 का एक्सरसाइज है, यहाँ से हमारे स्पेयर रिलेटेड क्वेश्चन स्टार्ट होने वाले हैं। जैसे आपके क्वेश्चन नंबर वन कह रहे हैं, देख सकते हैं, find the surface area of the sphere of the radius. Before solving this question we have some you know perspective, मतलब clear understanding related to this particular question. ठीक है, तो हमें एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि what is sphere is all about, और इसमें जो फॉर्मूला है कब कहाँ यूज होता है, इसमें लेटरल सरफेस एरिया का प्रोविजन है या नहीं। ठीक है, तो हम पहले स्पेयर से रिलेटेड सारे ये डाउट को क्लियर कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए स्पेयर क्या, अब जैसे जैसे ये सर्किल है, अब स्पेयर के बारे में हम समझा रहे हैं। अब सर्किल उतना गोला तो सही से नहीं बन पाएगा, ठीक है, बनाने की कोशिश करते हैं। सपोज that ये सर्किल है, अब ये एकदम गोला है चारों तरफ से, ठीक है, चारों तरफ से गोला, मतलब आप स्फीयर का एग्जांपल आप बॉल ले बॉल ले सकते हैं, जो हमारी पृथ्वी भी एक, एक स्फीयर है। तो अभी तक तो हम सर्किल का एरिया पढ़ते थे पाई आर स्क्वायर, सर्किल का एरिया क्या होता था पाई आर स्क्वायर, ये भी आप लिख लीजिए क्योंकि इससे भी रिलेटेड इसमें कॉन्सेप्ट आएंगे। ठीक है, सर्किल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, लेकिन स्फीयर का एरिया पाई स्क्वायर नहीं होता है। देखिए स्फीयर का क्या होता है, surface area, surface area of sphere, पहले आप लिख लीजिए फिर हम बताते हैं इसके कॉन्सेप्ट। सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर जो होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, फोर पाई स्क्वायर। जब देखिए, जब हम कहेंगे आप सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर निकालिए तो ये फॉर्मूला हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे ना कोई लेटरल होगा, ना कर्व होगा, ना टोटल होगा। स्फीयर मतलब स्फीयर, ठीक है ना, इसमें कहीं से वो हॉलो रहेगा। स्फीयर गोला है तो कहीं से हॉलो होने का सवाल ही नहीं उठता, कोई इसका बेस ही नहीं है। लेकिन हाँ, अगर इसी स्फीयर को हम आधा डिवाइड कर दें, मतलब कट कर दें, मतलब स्फीयर ऐसे हो जाए, मतलब सर्किल, मतलब ऐसे, करेक्ट डायग्राम ये रहेगा, ठीक है, ऐसा हो जाए, ठीक है, ऐसा। तब ये जब ऐसा हो गया, कट गया, तो अभी जब स्फीयर हम निकाल रहे थे तो सिर्फ ऊपर का ही निकाल रहे थे, जब ऐसा कट गया तो यहाँ से अब स्टार्ट होगा total surface area of hemisphere. अब देखो इसको आप स्फीयर कहते हो, इसको आप स्फीयर कहते हो, लेकिन जब इसको का, आधा जब हम काट देते हैं तो इसको हम कहते हैं हेमिस्फीयर। ठीक है, हम क्या कहते हैं इसको, हेमिस्फीयर। ठीक है, हम यहाँ पे लिख देते हैं हेमिस्फीयर। ठीक है, लेकिन जब हेमिस्फीयर हो जाता है तो यहाँ से total surface area, lateral surface area का प्रोविजन स्टार्ट हो जाता है। कैसे, देखिए अब यहाँ पे देखिए, अब जैसे हेमिस्फेयर है, हेमिस ये पूरे स्फेयर का एरिया था five four pi r square, तो हेमिस्फेयर का एरिया क्या होगा, अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आधा इसको डिवाइड हो रहा है ना, तो हेमिस्फेयर का एरिया क्या हो जाएगा, अपॉन टू हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर. जो लेकिन ये जो टू पाई आर स्क्वायर जो एरिया है ये बेसिकली होगा लेटरल surfacearea यहाँ पे आके, ठीक है, यहाँ पे लेटरल surfacearea, क्यों? क्योंकि जब हम स्फेयर को आधा डिवाइड कर रहे हैं, हेमिस्फेयर बना रहे हैं, तो, तो हम सिर्फ ऊपर का एरिया, यही वाला एरिया ले रहे हैं ना, ठीक है, तो यहीं से तो लेटरल और कर्व्ड surfacearea का प्रोविजन स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन जब हम टोटल निकालेंगे, टोटल में हम नीचे वाला जो बेस है उसको भी इंक्लूड कर लेंगे, इसको भी, तो यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर में एक सर्किल का area plus pi r square add कर देंगे, तो जो इसका टोटल surfacearea हो जाएगा three pi r square. Basically total surface area of hemisphere की बात हो रही है, ठीक है, हेमिस्फेयर, ठीक है, हेमिस्फेयर, ठीक है, हेमिस्फेयर। स्फेयर में तो total surface area, lateral surface area का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, ठीक है, स्फेयर में तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, सीधा surface area of the sphere is equal to four pi r square, इसको अपॉन टू करें तो हेमिस्फेयर, जैसे अपॉन टू किए तो यहाँ से टोटल और लेटरल का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो गया। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए माइंड में, ठीक है। तो अब हम इसी इस, इसी कॉन्सेप्ट के साथ हम आ, मतलब इसके आगे के क्वेश्चन देखेंगे, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इन सबको पहले हम इरेज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया बेसिकली क्लीन। तो आइए क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है find the surface area of the sphere of radius ten point five centimetre, five point six centimetre, third जो क्वेश्चन है फोर्टीन सेंटीमीटर, मतलब डिफरेंट रेडियस दिया है। तो हमें वन बाई वन बेसिकली ये क्वेश्चन हमें प्रैक्टिस करवा रहे हैं। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है उसमें रेडियस कितना दिया, आर दिया है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो surfacearea ऑफ, जो surfacearea ऑफ स्फेयर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। आप देखिए इसको याद करने के लिए है, जो हमारा पाई आर स्क्वायर होता है सर्किल का, उसमें फोर का मल्टीप्लाई, तो फोर पाई आर स्क्वायर, तो four into twenty two upon seven, r कितना है टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर है, ठीक है। तो टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर है तो इसको हम मतलब दो बार है वो, तो इसको हम दो बार लिख देते हैं, ten point five into ten point five, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, ये एक सेवन से इसको डिवाइड हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन पॉइंट फाइव, तो ये हो जाएगा four into twenty two into one point five into ten point five. अब इन सब का जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा हमारा, इसका आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा वन थ्री एट सिक्स, ठीक है, सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा पहले का स्फेयर का एरिया। तो आइए सेकंड का देख लेते हैं। सेकंड में आर कितना है, फाइव पॉइंट सिक्स हमें पुट करना है सेंटीमीटर, तो फिर वही surfacearea ऑफ स्फेयर।
is equal to four pi r square, तो हो जाएगा four into twenty two upon seven into five point six, दो बार लिख देते हैं फाइव पॉइंट सिक्स, तो सेवन से सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होता है, तो ये हो गया जीरो पॉइंट एट, ठीक है, जीरो पॉइंट एट हो गया। जब आप इन सबको मल्टीप्लाई कर लोगे basically four into twenty two, यहाँ हम लिख देते हैं four into twenty two into zero point eight into five point six, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा हमारा three ninety four point two four, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा सेकंड का एरिया निकल गया, तो ये थर्ड का निकाल लेते हैं, रेडियस फोर्टीन पुट करके फोर्टीन सेंटीमीटर, तो वही सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर, ठीक है, sphere is equal to four pi r square, तो is equal to four into twenty two upon seven into fourteen into fourteen, ठीक है। तो सेवन टू जा फोर्टीन, तो बचा कितना, four into twenty two upon seven, sorry twenty two into two into four seven तो नहीं रहेगा ना, यहाँ तो कट गया, तो ये हो गया फोर्टीन, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा basically two four six four centimetre square. तो ये हमारा तीनों का एरिया हमें निकल गया अलग अलग। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए एकदम सेम क्वेश्चन की तरह है, बस पिछले क्वेश्चन में यहाँ डायमीटर मतलब आर रेडियस दिया था, यहाँ डायमीटर दिया है। तो आइए सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ डी दिया है फोर्टीन सेंटीमीटर, तो are is कितना हो जाएगा, तो are is equal to हो जाएगा डी अपॉन टू होता है, तो is equal to हो जाएगा फोर्टीन अपॉन टू, तो is equal to हो जाएगा हमारा सेवन सेंटीमीटर। बस वही area of the surface area of sphere का फॉर्मूला लगा दे, surface area of sphere is equal to होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो हो जाएगा four into twenty two upon seven into seven into seven, तो ये सेवन से सेवन कैंसिल, तो ये हो गया four into twenty two into seven, ठीक है। तो अब इन तीनों का जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो बेसिकली हो जाएगा हमारा सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो आइए हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, डी दिया है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, तो R is equal to D upon two, तो ट्वेंटी वन अपॉन सेवन, तो is equal to seven three जा ट्वेंटी वन, थ्री सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। सॉरी यहाँ सेवन कर दिया, टू हो गया, सॉरी टू करेंगे ना, अपॉन टू करेंगे, तो अपॉन जब इसको टू करेंगे तो आएगा टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो surface area of sphere, sphere का फॉर्मूला फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four into twenty two upon seven into R दो बार है तो ten point five into ten point five लिख देते हैं। फिर वही सेवन वन जा सेवन एंड सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो बचा कितना four into twenty two into one point five into वह टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट है, ठीक है, तो इतना हो गया टेन पॉइंट फाइव। अब जब आप इन तीनों का बेसिकली क्या करोगे मल्टीप्लाई, तो आ जाएगा हमारा आंसर जो आएगा हमारा बेसिकली आ जाएगा one three eight six centimetre square, तो ये आएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन, थर्ड में डी जो है थ्री पॉइंट फाइव मीटर है, यहाँ पे सब सेंटीमीटर स्क्वायर था, यहाँ मीटर है, तो आर is equal to हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव अपॉन टू, तो थ्री पॉइंट फाइव अपॉन टू तो आएगा बेसिकली one point seven five centimetre. तो वही surfacearea का फॉर्मूला लगाते हैं, surface area of sphere is equal to हो जाएगा four pi r square is equal to four into twenty two upon seven into one point seven five into one point seven five. फिर से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा thirty eight point five centimetre square. That's all, बहुत ही इजीली हमारा निकल गया इन तीनों का। बस पिछले क्वेश्चन में यहाँ पे रेडियस दिया था, यहाँ पे डायमीटर था, ठीक है, तो डायमीटर को भी हमें रेडियस से निकालना होगा इसकी मदद से। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है find the total surface area of the hemisphere of radius ten centimetre, ठीक है, वही क्वेश्चन है, हेमिस्फेयर है, यहाँ पे टोटल surfacearea निकालना है, ठीक है। जैसा कि हमने आपको बताया था पिछले वीडियो, मतलब पिछले पूरा मैंने हेमिस्फेयर से रिलेटेड आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाया, ठीक है। हेमिस्फेयर का आप देखिए वही जो स्फेयर का फोर पाई आर स्क्वायर है अपॉन टू किया तो टू पाई आर स्क्वायर आया हेमिस्फेयर का, लेकिन इसमें टोटल क्या रहा है तो ये वाला भी इंक्लूड करेंगे, मतलब पाई आर स्क्वायर एक और इंक्लूड करेंगे तो ये हो जाएगा two pi r square plus pi r square is equal to हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है, थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो आइए टोटल सरफेस, इसमें रेडियस दिया है तो total surface area of hemisphere, hemisphere is equal to हो जाएगा three pi r square, three into twenty two upon seven और आर हमें दिया है टेन इंटू टेन इंटू टेन। जब आप इसको सॉल्व करोगे बेसिकली कट कुट करोगे तो आ जाएगा basically nine four two centimetre square. तो हम यहाँ लिख देंगे therefore total surface area, total surface area of given hemisphere, hemisphere is equal to nine forty two centimetre square. That's all, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, तो ये हमारा आंसर होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the radius of the spherical balloon, spherical balloon, balloon है मतलब आप जानते हैं गुब्बारा, बैलून मतलब गोला, spherical balloon increase from seven centimetre to fourteen centimetre as air is being pumped into it, find the ratio of the surface area of the balloon into the two cases. बहुत इजी क्वेश्चन है, आइए हम आपको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। एक बैलून है, ठीक है, उसका क्या है रेडियस, मतलब ये सपोज दैट ये बैलून है, उसका रेडियस है सेवन सेंटीमीटर। जब आप इसमें एयर पंप करते हो तो जाहिर सी बात है बैलून बड़ा हो जाएगा, तो बैलून कितना हो जाता है, उसका रेडियस दुगना हो जाता है, बेसिकली कितना हो जाता है फोर्टीन सेंटीमीटर। फिर जब रेडियस दुगना हो गया तो four pi r square area होता है स्फीयर का, तो आर की वैल्यू दोनों चेंज हो गई ना, इधर अलग इधर इधर। तो हमें इसका पहले हमें आर की वैल्यू नहीं, मतलब इस ये आर लेके इसका हमें एरिया निकालना है इस स्फेरिकल बैलून का। फिर जब हम फुला देते हैं तो उसका रेडियस चेंज हो जाता है, तब जो हमारे रेडियस रहेगा उसकी मदद से हमें उसका एरिया निकालना है, ठीक है, तो surfacearea. फिर उसके बाद हम रेशियो निकालेंगे। आपको रेशियो पता होगा, जैसे टू अपॉन सेवन है, जैसे मान लें आप सात में से दो नंबर पाए हो तो आपका रेशियो क्या है, ये है, ठीक है। रेशियो से रिलेटेड आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। रेशियो बहुत ही इजी क्वेश्चन चैप, मतलब चैप्टर है, अगर आप रेशियो अच्छे से पढ़े होगे तो हम बेसिकली क्या करेंगे, इसको डिवाइड के फॉर्म में कर लेंगे ऊपर, ठीक है, डिवाइड के फॉर्म में। फिर जो अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज होगा सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करके इसको रेशियो के फॉर्म में दिखा देंगे, जो भी वन इस टू फोर हो, वन इस टू टू हो, ठीक है। तो वही जो डिवाइड ही रहता है उसी को हम रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। तो आइए इसका हम सोल्यूशन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले by r is equal to seven centimetre, जो r is equal to seven centimetre तो surface area, surface area of sphere कितना होगा, surface area of sphere is equal to four pi r square, तो is equal to four into twenty two upon seven into seven into seven, तो ये सेवन से सेवन कैंसिल, तो ये हो जाएगा हमारा बेसिकली सिक्स वन सिक्स। जब आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे four into twenty two into seven करेंगे तो सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये है जो है surface area of the initial balloon हम लिख सकते हैं यहाँ पे, surface of the sphere यहाँ पे लिख देते हैं इनिशियल इनिशियल बैलून, मतलब बिफोर इन्फ्लेटिंग, ठीक है, मतलब फुलाने से पहले, ठीक है। इस यहाँ पे ओ डबल ओ लिख देते हैं, ये हो गया, ठीक है, इनिशियल बैलून डबल ओ है, ठीक है, इनिशियल बैलून। तो फिर हम surface area, surface area of pumped balloon यहाँ पे लिख देते हैं पंप्ड, ठीक है, ताकि कॉन्सेप्ट मतलब लगे कि हम उसका एरिया निकालें, पंप्ड बैलून, ठीक है, बैलून, ठीक है, बैलून, ठीक है, इज इक्वल टू वही चीज़ फोर पाई आर स्क्वायर, तो इज इक्वल टू हो जाएगा four into twenty two upon seven. यहाँ आर जो है बेसिकली यहाँ पे जो आर है, देखिए यहाँ पे आर फोर्टीन है, तो यहाँ पे फोर्टीन लिखेंगे, फोर्टीन इंटू फोर्टीन, तो ये सेवन टू जा हो जाएगा फोर्टीन, ठीक है, तो सेवन टू जा हो जाएगा बेसिकली फोर्टीन। तो अब हमारा बचा कितना, four into twenty two into two into fourteen. अब देखिए इन तीनों का जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू फोर सिक्स फोर। तो अब बेसिकली हम रेशियो निकाल लेते हैं, रेशियो।
तो रेशियो इज इक्वल टू हो जाएगा initial initial balloon balloon upon pumped balloon, ठीक है, pumped pumped balloon pumped balloon, ठीक है। तो इज इक्वल टू हो जाएगा six one six upon two four six four, ठीक है। तो सिक्स वन सिक्स का वन जा और ये फोर जा, तो ये हो गया हमारा one ratio four, that's all. अब देखिए इस क्वेश्चन को करने का एक और तरीका है, अगर आप दूसरे तरीके से इस क्वेश्चन को करना चाहते हैं तो हम बता देते हैं कैसे होगा। अगर इस इस मेथड से अगर आपको आ गया समझ में तो तो ठीक है, लेकिन अगर दूसरे मेथड से आना है तो वो बहुत ईजी मेथड है। उसमें क्या है, देखिए इसमें क्या कह रहा है, बेसिकली हमें आंसर तो रेशियो ही निकालना है, फाइंड द रेशियो। तो रेशियो हम बेसिकली यहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, ratio ratio is equal to initial balloon, यहाँ पे इसे लिख दीजिए ratio is equal to initial balloon, initial balloon upon pumped balloon. तो इन सब का surfacearea निकालेंगे, इनिशियल बैलून का पाई आर स्क्वायर और इसका भी पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे आर हम यहाँ वन लिख देते हैं और are to, ठीक है, आर वन और are to, क्योंकि यहाँ पे आर आर जो होगा वो डिफरेंट डिफरेंट आर होगा, क्योंकि एक जगह आर की वैल्यू सेवन होगा, एक जगह फोर्टीन होगा, ठीक है। तो हम जब इसको आगे सॉल्व करेंगे, देखो फोर पाइव से फोर पाइव कट गया तो बचा क्या, आर वन का स्क्वायर अपॉन are to का स्क्वायर, बहुत ईजी मेथड। तो यहाँ पे हो जाएगा बेसिकली आर वन कितना है, सेवन है, सेवन का स्क्वायर अपॉन फोर्टीन का स्क्वायर, ठीक है। तो हो जाएगा हमारा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन अपॉन और फोर्टीन इंटू फोर्टीन होता है वन नाइन्टी सिक्स। तो फिर से इसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करेंगे तो फोर्टी नाइन वन जा वन होता है, फोर्टी नाइन फोर जा होता है ये, तो फिर से आ गया वन रेशियो फोर। तो ये भी एक बढ़िया मेथड है, तो आपको डाउट ना हो इसीलिए हम इस मतलब जैसे हम लोग चल रहे थे स्टार्टिंग से उसी मेथड से हमने सॉल्व किया है। तो ये भी आप मेथड है, अगर मेथड है आप इसको भी अगर मैथ्स से आपको लव है, आपको हर मेथड जानना जानने का मतलब क्यूरियोसिटी है, तो आप इसको भी जान सकते हैं, अच्छा मेथड है। तो अब हमारा जो ये जो एक्सरसाइज है इसका five six seven eight question बच गया है, तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे। तो आप मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए JAIHIND🇮🇳।